जय हिंद सभी को। मैं Premjeet Singh Jeet Foundation Classes में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। और इसी कड़ी में मैं दूसरा वीडियो लेके आया हूं सिल्वीकल्चर का। ठीक है, बड़े ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जिसका पूरा संभावना है और नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी आप देख पा रहे होंगे। ठीक है, इसलिए वीडियो की लेंथ लंबी होगी। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, क्योंकि जो भी वीडियो आए आपको तुरंत तत्काल प्रभाव से मिले, क्योंकि एग्जाम्स में सम कम, कम समय बचा है। और जैसे कि पाँच दिसंबर, बारह दिसंबर आपका सहायक परियोजना क्षेत्रपाल का जो cgvyapam के द्वारा आयोजित हो रहा है क्वेश्चन, उसमें भी इस पीडीएफ से हंड्रेड एंड टेन परसेंट मैं श्योर हूँ क्वेश्चंस आएंगे। ठीक है, एक संभावित तौर पे कह रहा हूँ मैं, आके आप गरियाने मत लग जाइएगा। <laughs> चलिए, और उसके बाद छब्बीस दिसंबर को आपका परियोजना क्षेत्रपाल का हो रहा है, फील्ड Ranger का पोस्ट। तो जो भी है, सभी एग्जाम्स में एग्रीकल्चर और forestry इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। तो बढ़िया पढ़िए, बढ़िया तैयारी करिए। क्वेश्चंस, नंबर ऑफ क्वेश्चंस मैं यहाँ लेके आ रहा हूँ, इन सबको बड़ा हेल्प मिलेगा। सिल्वीकल्चर की जब बात करते हैं तो इसमें पहला क्वेश्चन आता है हमारा कि most accurate instrument for measuring atmospheric pressure is. ये जे आर एफ दो हज़ार उन्नीस का क्वेश्चन है। ठीक है, कि जो सिल्वीकल्चर का पहला क्वेश्चन है कि जो मोस्ट एक्यूरेट इंस्ट्रूमेंट है मेजरिंग के लिए जो हम यूज़ करते हैं, तो ये होता है मर्क्यूरल बैरोमीटर। ठीक है, मर्क्यूरल बैरोमीटर, दाब मापी जिसमें मरकरी भरी हुई हो। अच्छा, hygrometer use to measuring, hygrometer किसको मेजर करने के लिए प्रयोग किया जाता है? ये A S R B NET दो हज़ार तेरह चौदह का क्वेश्चन है। Humidity, moisture content, relative humidity या नन ऑफ this. तो ये करता है रिलेटिव ह्यूमिडिटी को मेजर करता है हाइग्रोमीटर। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, आए हुए एग्जाम्स में क्वेश्चन है और पूरी संभावना है कि आपके एग्जाम में आपको ये देखने मिल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है factors affecting thinning practice are. ठीक है, नेट दो हज़ार तेरह चौदह क्वेश्चन है। Nature of species, age, site quality, all. ठीक है, फैक्टर्स क्या क्या अफेक्ट करते हैं, तो ये सारे के सारे फैक्टर्स को अफेक्ट करते हैं। ठीक, climber generally harmful when the trees are. ठीक है, नेट दो हज़ार तेरह चौदह का आया हुआ क्वेश्चन है ये। ठीक, trees are old, young, both A and B या नन। तो जब वो यंग होता है तभी हार्मफुल हो सकते हैं। ठीक है, याद रखिएगा आप इसको। The thumb rules formula for thinning a naturally growing species deodar is known as. ठीक है, कि जो थंब जो रूल है वो आपको ठीक बताना है कि किसके द्वारा जो ये इंट्रोड्यूस किया गया था। नेट दो हज़ार तेरह चौदह का ग्लोवर्स, लॉरीज, हावर्ड्स या नन ऑफ this. तो इसका जो आंसर होगा, सही आंसर होगा, ये दिया गया था ग्रोवर, ग्लोवर्स के द्वारा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि an area where plants raised for eventual transplanting known as, ये भी नेट 2013-14 क्वेश्चन है। उसको नर्सरी बोलते हैं, बोटनिकल गार्डन बोलते हैं या बॉटनिकल गार्डन, पार्क बोलते हैं या सभी बोलते हैं। तो इसको बोलते हैं नर्सरी, ठीक है। इवेंचुअली जब ट्रांसप्लांटिंग किया जाता है तो वो नर्सरी कहलाता है। Ordinary thinning is sorry ordinary thinning is also known as, NET 2013-14 question है, German thinning, thinning below, thumb rule of thinning या ए एंड बी। तो ये होता है जर्मन थिनिंग और थिनिंग बिलो, ठीक, ये याद रखिएगा आप। पूल फ्रॉस्ट कॉमनली ऑकर्स इन, ठीक, ये भी देखिए आया हुआ क्वेश्चन है। पूल फ्रॉस्ट जो है वो प्लेन एरिया में, हिली एरिया में, स्लोप में या अनडुलेटिंग सरफेस में, तो ये हो जाएगा हिली एरिया, इसका आंसर होगा pool frost commonly occur in hilly areas. अच्छा, high forest originated from, sorry, seed, root sucker, secondary root या नन, तो ये हो जाएगा सीड से, ठीक, high forest originated from. Stump height, next question है हमारा, स्टंप हाइट is, ठीक है, कितना होना चाहिए स्टंप हाइट? नेट 2013-14 का है, 10 से 30, 15 से 30, 20 से 40 या 25 से 50, 20 टू 40 सेंटीमीटर। तो stump height will be 15 to 30 centimetre. Next question की ओर आगे बढ़ते हैं कि which species seeds dispersed by bird, ठीक है, एएसआरबी नेट 2013-14 में आया हुआ क्वेश्चन है कि which species seeds disperse by bird, ठीक है, साल, मलबेरी, टीक या सिसो, तो ये आंसर होगा इसका mulberry. CVP index given by, जो सीवीपी इंडेक्स है किसके द्वारा दिया गया, क्लेमेंट, पीटरसन, बर्मा या हावर्ड्स, तो ये दिया गया पीटरसन के द्वारा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर पढ़ते हैं, species situated for arid zone is are, answer है प्रोसोपिस जुलिफ्लोरा या प्रोसोपिस सिनेरारिया या मेलिया दुबिया, ठीक है, तो आंसर इसका होगा both A and B, Prosopis, ठीक है, सिनेरारिया और juliflora. Succession under extremely dry condition is, succession under extremely dry condition is xerarch, xerophytes, mesarch या मेसोफाइट्स, तो ये कहलाता है जेरार्च।
ज़ेरार्च, ठीक है। Symbol used for dominating area, sorry dominated tree, ठीक, सिंबल यूज करते हैं उसके लिए हम लोग स्मॉल डी, डोमिनेटेड ट्री के लिए small D. Length of the lowest section in stem analysis is 3 metre, 1.37 metre, 5 metre, 2.74 metre. तो स्टेम एनालिसिस के लिए 2.74 मीटर करते हैं हम लोग, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि a forest that is regenerated from seed is called. Regenerated किया जाता है तो उसको हम हाई फॉरेस्ट कहते हैं या हाई फॉरेस्ट सीड से रिजनरेट किया जाता है, ठीक। ये क्वेश्चन अभी रिपीट भी हुआ है बट घुमा के रिपीट हुआ है, तो इस पर ध्यान दीजिएगा, फोकस रखिएगा बना के अपना। मैं वीडियो की लेंथ ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए जल्दी जल्दी बता रहा हूँ, ठीक है। नंबर ऑफ क्वेश्चन आप ज़्यादा देख पाए। अच्छा, number of fruits available for harvesting is known as, ठीक, तो इसको हम लोग बोलते हैं, चार ऑप्शन है हमारा, इसमें से फ्रूट रिटेंशन जो है वो सही आंसर होगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं, plants which can grow on salty soils are, ठीक, थैलोफाइट्स, लिथोफाइट्स, हेलियोफाइट्स या हेलोफाइट्स। तो जो प्लांट्स, ठीक है, सॉल्टी सॉइल्स पे ग्रो होता है तो वो हेलोफाइट्स कहलाते हैं, आप याद रखिएगा। When stem is cut to produce shoots at a height that puts it beyond the reach of browsing, uh, browsing animals is called, ठीक, पोलार्डिंग, एडवांस रनिंग, कॉपिकिंग या कॉपिसिंग या क्राउन। तो ये होता है पोलार्डिंग, ठीक है, पोलार्डिंग या pollarding. Centre of origin of Lewisiana leucocephala is, leucocephala is, ठीक है, MPPSC ACF 2011 क्वेश्चन है ये, सेंटर ऑफ, ठीक है, ये कहाँ पर स्थित है, तो ये आप बता दीजिएगा कि Central America and Mexico, Central America and Mexico में स्थित है। A plant with a pruned top root and cut back stump used for planting is termed as brushwood cutting, crown cutting या स्टंप या कम। तो कम नहीं कहलाएगा, ये कहलाएगा स्टंप, ठीक है। The culmination stage in plant succession for a given environment is, ये भी देखिए ACF 2011 क्वेश्चन है कि क्या कहलाएगा, seral stage, climax stage, colonisation या इकोसिस्टम। तो ये कहलाता है क्लाइमैक्स स्टेज, ठीक। नेक्स्ट है rainfall temperature, rainfall temperature, light, wind and humidity are, ठीक है, rainfall, temperature, light, wind and humidity, sorry वो ह्यूमिडिटी है और वो ह्यूमिडिटी लिखा गया है तो ये गलत है, ह्यूमिडिटी है, rainfall, temperature, light, wind and humidity, ठीक है। ACF 2011 का क्वेश्चन है, मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो these are the climate factors, ठीक है, ये सब क्या है, क्लाइमेट फैक्टर्स हैं। आगे बढ़ते हैं, the plants, the plants which grow in water और इन वेरी वेट प्लेसेस, ठीक है, एक्चुअल में वेट प्लेसेस होगा वो, वेयर प्लेसेस हो गया है, टाइपिंग मिस्टेक है यहाँ पे, ये वेट प्लेसेस है, ठीक। ACF 2011 क्वेश्चन है, क्या कहलाते हैं भाई? हाइड्रोफाइट्स, हाइग्रोफाइट्स, मीजोफाइट्स, एपीफाइट्स। तो ये कहलाता है हाइड्रोफाइट्स, ठीक है। वेट एरियाज में <coughs> अगर ये any area so constitute under the Indian Act और other forest law is called, an area so constituted under the Indian Act और other forest law is called. ACF 2011 question है, ठीक है। क्या बोलते हैं इसको? इसको बोलते हैं रिजर्व्ड फॉरेस्ट। क्या बोलते हैं? रिजर्व्ड फॉरेस्ट, ठीक। In a nitrogen cycle which of the following plays an important role? सबको पता है नाइट्रोबैक्टर, ठीक, एकदम ये इजी क्वेश्चन था। ट्रॉपिकल एवरग्रीन और rain forest occur in areas with annual rainfall, ठीक है, तो इसका मतलब एनुअल रेनफॉल वहाँ क्या होना चाहिए? ट्रॉपिकल एवरग्रीन और rain forest occur in areas, ठीक है, तो एक्सीडिंग 200 मिलीमीटर होना चाहिए भाई, ये किलोमीटर में कहाँ से रेनफॉल दे दिया, मिलीमीटर होना चाहिए, ठीक है। तो एटलीस्ट जो है, ठीक है, पहला ही ऑप्शन हमारा सही होगा इसमें कि 2000 मिलीमीटर के अराउंड, ठीक, वहाँ पे बारिश जो होनी चाहिए, रेनफॉल होनी चाहिए, ठीक है, हाँ, with annual rainfall is 2000 millimetre, ठीक। आगे बढ़ते हैं। Which shows the symbiotic relationship, which shows the symbiotic relationship, rhizobium, azotobacter पर या क्लोस्ट्रीडियम या नाइट्रोसोमोनास। तो राइजोबियम जो है वो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप शो करता है। Flowering of one और few clumps comes और a new clump in a locality in bamboo is called, इसको क्या बोलते हैं? ग्रेगेरियस, स्पोरेडिक, पॉलीजेमस या डायोसियस। तो इसको हम लोग नाम देते हैं स्पोरोडिक, स्पोरोडिक, ठीक है। Removal of poor seedling before they leave the nursery for planting out is called. ACF 2011 question है। शूट कटिंग, थिनिंग, प्रूनिंग या कलिंग, तो ये कहलाता कलिंग, कूलिंग या कलिंग, ठीक है, जो भी आपको प्रोनाउंसिएट करना है। One of the following tree species is not nitrogen fixing, ठीक है, ACF 2011 क्वेश्चन है। अकेसिया निलोटिका, दलबर्जिया सीसो, अजादिर इंडिका, ल्यूसेनिया लियोसोसिफाला, ठीक है, बड़ अजीब अजीब नाम है, बड़ा खतरनाक टाइप का, पढ़ने में ही हालत खराब हो रहा है, तो समझिए ना याद कहाँ से रहेगा, बट रहेगा, मेहनत करने से सब होता है।
अजादिरास्ता इंडिका इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, नॉट नाइट्रोजन फिक्सिंग, ठीक। दलबर्जिया सीसो इज ए, इसी अब 2011 क्वेश्चन है, लार्ज डिसीडियस ट्री के अंतर्गत आता है ये, ऑप्शन आप देख सकते होंगे। यूकेलिप्टस, ये eucalyptus is a genus of, ठीक, कहाँ का है? Africa, Australia, indigenous tree of India या चाइना ऑस्ट्रेलिया का है भाई eucalyptus. Silviculture is defined as study of the life history of tree, ठीक है, science and art of cultivation forest crops, तो भाई ये है science and art of cultivating forest crops, ठीक है। क्रॉप्स, क्रॉप्स मतलब पुलिस वुलिस वाला होता है कुछ, खैर थोड़ा सा सर्दी उर्दी है हल्का सा, तो उसकी मात्रा का भी प्रभाव पड़ता है। हाई फॉरेस्ट, ठीक, तो ये सबको पता है, तीसरी बार रिपीट हो रहा है, डिराइव्ड फ्रॉम सीड, ठीक है। Tropical moist deciduous light demander tree species is Populus ciliate, Shorea robusta, Toona ciliata या सीजियम क्यूमिनी, तो इस सीजियम क्यूमिनी, ठीक है। हम आगे बढ़ते हैं। Plant whose normal habitat is neither very wet nor very dry is MPSCF जो है 2011 क्वेश्चन है, तो ये कौन सा प्लांट होगा ये आपको बताना है कि a plant whose normal habit habitat is neither very wet nor very dry, तो इस तरीके के प्लांट को हम लोग बोलते हैं मीजोफाइट्स, ठीक है। One of the most important epiphytes in the forest, तो इसका एग्जाम्पल है Tinospora cordifolia, Tinospora cordifolia. Which of the following is a non coppicing species, ठीक है, टीक, बबूल, यूकेलिप्टस और पाइनस, तो ये होगा पाइनस, ठीक है, पाइंस जो होते हैं उन लोगों के। Energy plantation is raised in, energy plantation is raised in, ये क्वेश्चन जो है आपको इसका आंसर बताना है कि wider spacing, closer spacing, scatter planting या कॉपाइक या कॉपिस विथ रिजर्व, तो ये जो होगा क्लोजर स्पेसिंग, आंसर होगा क्लोजर स्पेसिंग, ठीक है। क्वेश्चन है कि in early stages of plantation the kind of thinning recommendation is, ठीक, free thinning, mechanical thinning, ordinary thinning या एडवांस थिनिंग। तो इसका आंसर हो जाएगा कि अगर इस तरीके का स्टेज ऑफ प्लांटेशन अगर आप करते हैं तो वो कहलाता है मैकेनिकल थिनिंग, ठीक है। Bud bud pruning is advocate for ACF 2011, thickness of wood, knot free timber, disease free timber और बोल लेंथ, ठीक है, तो not free timber.
Which of the following non leguminous tree species fixes nitrogen, ठीक है, ACF 2011 क्वेश्चन है, तो इसका आंसर होगा कि भाई चार ऑप्शन दिए हो गए हैं, एम्ब्लिका ऑफिसिनलिस, ठीक है, एकेकिया निलोटिका, कसुरीना इक्वेस्टिफोलिया और मैंगीफेरा इंडिका। तो इसका आंसर होगा क्या होगा भाई, क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा, कसोरिना इक्वेस्टिफोलिया, ठीक है। One of the most common fruit trees species for semi arid tropic is, ACF 2011 का क्वेश्चन है, तो इसका होगा जीजीफस, ठीक है, आंसर क्या होगा, जीजीफस। रट लीजिए, एकदम से काम आएगा। राइजोबियम इज, डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है, बहुत चांसेस हैं। Rhizobium is a bacteria, fungi, lichen, algae, ठीक है। राइजोबियम क्या है, तो rhizobium is a bacteria, ACF 2011 question है। The word forest is derived from, the word forest is derived from language, Greek language, Latin, American और फ्रेंच, तो दिस इज द लैटिन, ठीक है, लैटिन याद रखिएगा। In high forest the regeneration is obtained by, BHU 2014 का क्वेश्चन है ये, ठीक। High forest regeneration is obtained by, BHU 2014 question, cutting, grafting, seeds या बडिंग। तो फिर से हाई फॉरेस्ट आया मतलब सीड्स, ये तो एकदम याद रख लीजिए आप लोग। Champion and Seth in major groups have further grouped into groups, ठीक है, BHU 2014 का है। तो ये जो है इस क्वेश्चन का कि जो चैंपियन और सेठ हैं, ठीक, इन्होंने जो मेजर ग्रुप्स है फर्दर ग्रुप्ड इनटू ग्रुप अगर उनको किया है तो कितने ग्रुप्स में किया है, तो 16 ग्रुप्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि tropical forest have differentiated into groups, BHU 2014 question है। तो ट्रॉपिकल जो फॉरेस्ट है 7 ग्रुप में डिफ्रेंशिएट किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि trees which shed all their all their leaves during winter are called, trees which shed all their leaves during winter are called, ठीक है, ये क्वेश्चन है असम ACF 2012 का, सॉरी 2013 का। देख रहे हैं क्वेश्चंस का लेवल एकदम बढ़िया बढ़िया है, इनको हम लोग नाम देते हैं डिसीडियस ट्री, ठीक। चलिए बढ़ते हैं आगे। The habitat of majority of living organism is, Assam ACF 2013 question, तो इसका आंसर होगा water. Plants grow in salty and saline water are called, तो ये ऑलरेडी एक बार और आ चुका है और अगर आपको याद होगा इसी पीडीएफ में था, उसको हमने हेलोफाइट्स नाम दिया था। सॉल्टी में क्या नाम दिया था, हेलोफाइट्स, ठीक। अफॉरेस्टेशन मीन्स, असम ACF 2013 क्वेश्चन है कि अफॉरेस्टेशन का क्या मीनिंग होता है, तो अफॉरेस्टेशन का मीनिंग होता है प्लांटेशन, ठीक है, क्या मीनिंग होता है, plantation.
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the example of Himalayan coniferous forest type tree is, Assam ACF 2013 का ही क्वेश्चन है ये, ठीक है, कि जो हिमालयन है example coniferous forest type tree, तो वो कौन है, तो वो है पाइन, ठीक, pine tree. The example of evergreen forest, ठीक है, जो नॉर्थ ईस्ट में पाए जाते हैं, फॉरेस्ट ट्री टाइप is कौन होगा, टीक, ओक, जामुन और साल, तो वो होगा oak, I think so, oak, oak, ठीक है, oak, oak tree. Which of the following forest is biotic, Assam ACF 2013 question है कि which of the following forest is biotic, तो ये होता है फोटो पीरियड, ठीक है, ये जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है वही, ठीक, CO content of the soil ये सब <clears throat> नहीं होता है। Soil salinity is measured by, Assam ACF 2013 question है, जो सॉइल सैलिनिटी है, ठीक है, वो मेजर्ड किया जाता है किसके द्वारा, कंडक्टिविटी मीटर के द्वारा, किसके द्वारा, कंडक्टिविटी मीटर के बाद, फोटोमीटर, पैरोमीटर, कैलोमीटर इसके द्वारा नहीं, कंडक्टिविटी मीटर के द्वारा मेजर किया जाता है। The temperature based, the temperature based zone, जेन नहीं है वो जोन है, by at an altitude of 10,000 is Assam ACF 2000, ठीक है, 13 क्वेश्चन है, तो इसका आंसर हो जाएगा अल्पाइन, ठीक। The relationship between a climber and the host correspond to, ठीक है, the relationship between a climber and host correspond to, तो ये कहलाता है कॉमेंसेलिज्म, कॉमेंसेलिज्म, ठीक। अगला है कि डिफॉरेस्टेशन में reduce the chances of rainfall, ठीक है, रिड्यूस द चांसेस ऑफ किसका कर देगा, रेनफॉल का। अगर डिफॉरेस्टेशन होगा तो बहुत ज़्यादा पेड़ वेड़ काट दोगे तो रेनफॉल वैसे भी कम होगा ना, तो वही चीज़ पूछा है बस डायरेक्टली, इजी क्वेश्चन पूछा उसने। The last, अच्छा क्वेश्चन छूट गया क्या कोई, नहीं, ठीक है। The removal of soil by the action of water is known as, सबको पता है इरोजन, ठीक है, एक जगह से दूसरे जगह क्षरण जिसको हम लोग बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। Removal of soil, action of, action of soil by the action of water, यहाँ पे, यहाँ पे वाटर मिसिंग है टाइपिंग में, the removal soil by the action of water. The last community in the succession is called, इसे 2013 क्वेश्चन है, ठीक है, तो इसको बोलते हैं क्लाइमेक्स कम्युनिटी, क्या बोलते हैं, क्लाइमेक्स कम्युनिटी, याद रखिएगा। The plant that grow on the rocks are known as, ठीक है, इनको जो रॉक्स पे जो पैदा होते हैं उनको हम लोग लिथोफाइट्स बोलते हैं, ठीक, याद रखिएगा। The instrument use for measuring the height of a tree is, ठीक, तो इसको बोलते हैं क्लिनोमीटर, क्या बोलते हैं, क्लिनोमीटर, जो ट्री का हाइट मेजर करता है, ठीक। An area in which forest of frosts are more frequent and more intense than in district generally is called.
तो इसका आंसर हो जाएगा फॉरेस्ट पॉकेट। ठीक, बहुत सारे टर्म्स इसमें ऐसे हैं कंफ्यूजिंग है। ये ACF Tamil Nadu का क्वेश्चन आया हुआ था। ठीक, चलिए, fill in the blanks is a forest type classified based on the growing stock, high forest, pure forest, normal forest या प्रोडक्शन फॉरेस्ट। तो हम लोग उसको बोलते हैं नॉर्मल फॉरेस्ट, ग्रोइंग स्टॉक के अकॉर्डिंग। ये तमिलनाडु पीएससी ACF 2014 क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है the type of पिट, ठीक है, the type of pit used for dry zone planting is, ठीक, ACF 2014 question, ordinary pit, ring pit, saucer pit, ये सर्कुलर पिट, तो saucer pit. In teak plantation fill in the blanks thinning is practised, ACF 2014, ठीक, फ्री, मैकेनिकल, ऑर्डिनरी या क्राउन, तो mechanical thinning. In teak plantation mechanical thinning is practised. A normal forest should have, ठीक है, एक नॉर्मल फॉरेस्ट के पास क्या होना चाहिए? A normal series of age gradation बिल्कुल, ए नॉर्मल इंक्रीमेंट बिल्कुल, ए नॉर्मल ग्रोइंग स्टॉक बिल्कुल, यानी कि ऑल ऑफ the above. 71 का क्या हो जाएगा answer? All of the above. What are haustoria plants? What are haustoria plants? ठीक है, इसका आंसर क्या होना चाहिए? Sucking roots of parasites, creeping roots of climber, sucking roots of parasites और सकिंग रूट्स ऑफ वांट्स। ठीक, तो इसका आंसर होगा sucking roots of parasites. Frost produced by cold air brought from elsewhere is called, ठीक है, ACF 2014 क्वेश्चन है ये भी कि frost produced by cold air brought from elsewhere is called, ठीक है, ये कहलाता है एडवेक्टिव फ्रॉस्ट, एडवेक्टिव फ्रॉस्ट। तो ये थोड़ा ज़्यादा क्वेश्चन होने की वजह से मैंने वीडियो जो है उसकी जो लेंथ स्पीड है जो थोड़ी बढ़ा दी है कि आपको नंबर अब क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा मिले जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। और ये दो चैप्टर ही मेजर है, मतलब चैप्टर वन चैप्टर टू, ठीक। और एकदम बढ़िया तैयारी कीजिए, जम के तैयारी कीजिए। आपके तीन तीन एग्जाम है, पहले तो आपके ACF का है असिस्टेंट कंजर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट और फॉरेस्ट Ranger का, फिर आपका CGVYAPAM के थ्रू कंडक्ट करवाया जा रहा है Deputy Ranger का, और फिर उसके बाद दिसंबर लास्ट में आपका करवाया जा रहा है Ranger का एग्जाम। तो मतलब एक अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके सामने आ चुकी है, बढ़िया तैयारी करिए और मेरे तरफ से जितना भी सहयोग हो पाएगा, जो जो सब्जेक्ट का हो पाएगा मैं लेके आऊँगा, आप कंटिन्यू लेके आऊँगा। बट लाइक्स जो है बहुत कम आ रहे हैं, एटलीस्ट एक एक वीडियो पे मुझे 500 लाइक्स चाहिए, ठीक है। लाइक के अलावा क्या मांगते हैं, लाइक करिए करिए भाई। Pick out the light demanding tree species, light demanding tree species, तो ये होगा टेक्टोना ग्रैंडिस, ठीक है, लाइट डिमांडिंग ट्री स्पीसीज में आता है Tectona grandis. An example of a browsing animal animal is, ठीक, an example of browsing animal, तो ये हो जाएगा ब्राउजिंग एनिमल कैमल, ठीक है।
अगला है frost produced by the cold air brought from elsewhere is called, अभी हमने पढ़ा एडवेक्टिव, ठीक है, एडवेक्टिव फ्रॉस्ट, ठीक, क्या कहलाता है ये, advective frost. An example of nitrogen fixing tree, ठीक, subabul, example of nitrogen fixing tree subabul, subabul, ठीक है। अच्छा, fill in the blanks is a non luminous nitrogen fixing tree, ठीक, तो इसका आंसर क्या होगा, तो दो बोथ होगा, ठीक है, एल्नस नेपालेंसिस और कसोरोनिया इक्विस्टेफोलिया, ये पहले भी आ चुका है नाम, याद रखिएगा। Study of pollen is called as, study of pollen is called as, तो इसका नाम से ही मिलता जुलता पैलिनोलॉजी, ठीक है, आप याद रखिएगा। Wind pollination is known as, wind pollution is known as enemo, ये एनिमोफिली, क्या बोलते हैं, एनिमोफिली, वाइंड पोल्यूशन, ठीक। The loss of plant nutrients by erosion is called, ठीक है, सल्टेशन, क्या बोलते हैं इसको, सल्टेशन। प्लांट न्यूट्रिएंट्स जो खो देता है इरोजन के कारण उसको हम लोग सल्टेशन बोलते हैं। Regeneration of shola forest affected due to invasive, ठीक है, फिल इन the blanks, ठीक है, इसका आंसर क्या होगा, तो ये होगा अकेकिया, अकेकिया या अकेसिया मियोरसी, ठीक है, अकेसिया मियोन्सी, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है कि Rhizophora, Avicennia, Bruguiera and Ceriops species are typically found in, तो ये सारे के सारे पाए जाते हैं हमारे मैंग्रोव फॉरेस्ट में। सारे के सारे कहाँ पाए जाएंगे, मैंग्रोव फॉरेस्ट में। अच्छा, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र से क्वेश्चन है, Maharashtra covered with fill in the blanks type of grassland, ठीक, तो ये जो है सेहिमा, ठीक है, डिचेंथियम टाइप के ग्रास से कवर्ड है पूरा पूरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in India the conifer forest are found fill in the blanks, ठीक है, रीजन ऑफ हिमालयाज, ठीक है, एमपीपीएससी, एमपीएससी ACF, ठीक, 2016 का क्वेश्चन है, तो ये अच्छा क्वेश्चन है। तो in India conifer forest are found inner region of Himalayas, अब याद रखिएगा। Which of the most common pattern of planting in forestry, तो ये होता है line planting. Which is not a tenting operation, which is not a tenting operation, weeding, soil working, thinning, cleaning, तो ये होता है soil working.
Is not a tenting operation. Planting stock required to plant 1 hectare land of land at 2 meter into 3 meter spacing is, ये सी एफ 2012 क्वेश्चन है, 1500 1666, ठीक है, यानी कि 1 हेक्टेयर लैंड में 1666 अगर 2 बाई 3 के रेशियो में आप उसको प्लांट कर रहे हैं तो which is a wrong statement, the objective of thinning is to improve hygiene of crop, बिल्कुल सही है भाई। इंप्रूव स्टैंड कंपोजिशन, बिल्कुल सही है। इंप्रूव पल्पवुड क्वालिटी, बिल्कुल सही है। इंप्रूव टिम्बर क्वालिटी, नहीं, टिम्बर क्वालिटी नहीं इंप्रूव होगा आपका, ठीक है, थिनिंग से। Lattes formula for mechanical thinning for irregular sal is, ठीक है, ये कौन सा फार्मूला इन्होंने दिया था, तो ये आपको बताना है कि जो लॉटेज हैं, लातेज जो भी बोलेंगे, तो इनका फार्मूला था D equals to one point five D, diameter क्या लेना है आपको 1.5 डी, ठीक है, डिमांडिंग ट्रिक है। The use of control form in forestry, the use of control form in forestry, yield, fellings, tending operation, all of the above, तो ऑल ऑफ द एबव होगा इसका answer. Relationship between two species which is harmful to one species is, ठीक है, ऐसा जो रिलेशनशिप है वो क्या कहलाता है कि भाई एक जो relationship between two species which is harmful to one species is antibiosis, क्या कहलाता है, एंटीबायोसिस, ठीक है। The term mycorrhiza, mycorrhiza was coined by, ठीक, इन ईयर 1885, तो ये फ्रैंक के द्वारा दिया गया था, फॉसबर और फ्रैंक, तो फ्रैंक के द्वारा दिया गया था, याद रखिएगा। In the term mycorrhiza the word myco means, तो माइको का मीनिंग होता है फंगस, ठीक है, माइको का मीनिंग होता है फंगस। ये अच्छा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि which one of the following states in having more arid areas, सबको पता है शुष्क क्षेत्र कहाँ पाया जाएगा, ठीक है, तो राजस्थान में। The tree species having xerophytic characteristic phytic characteristics are suitable for, ठीक है, वो एरिड जोन्स में होता है ऐसा। तो इस तरीके से हमने बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं Silviculture के भी कर लिए हैं। तो ये आप जो भी पीडीएफ वगैरह है एग्जाम से रिलेटेड, आप हमारे telegram channel Jeet Foundation Classes में जाके वहाँ से ले सकते हैं। और ये बहुत सारे क्वेश्चन था और इसका डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में आने की संभावना है। पूरे प्रीवियस जो कंडक्ट हुए एग्जाम्स उनके क्वेश्चंस मैं लेके आया था। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।